आज का जो अपडेट है इस आउट पेशेंट से हम शुरू करेंगे। आउट पेशेंट वो होते हैं जो हमारे रेस्क्यूज नहीं है, जो आसपास गांव के लोग अपने पशुओं को दिखाने लाते हैं। तो ये जो बकरी है इसको बुखार है और ये प्रेग्नेंट भी है। इसका नाम रखा है आपने कोई? है?
चीनी।
चीनी, इसका नाम चीनी है। खैर हम चलते हैं। हे Sahil, oh by the way Sahil को देख के मुझे याद आया, आप लोगों ने यूनिफॉर्म सजेस्ट की थी, तो जो राजीव भाई आए हैं हमारे फ्रेंड ऑफ द फार्म है, उन्होंने सारी पैंट्स सारे स्टाफ के लिए उन्होंने यूनिफॉर्म भेजी है। टी शर्ट्स मुझे ऑर्डर करनी है अभी। और जस्ट इस आउट पेशेंट से पहले एक और रेस्क्यू है जिसको हम नहीं लेके आए हैं, तो पास वाले गांव से ही, पर वो ले आए हैं। ये जो फीमेल डॉग है ये डिसओरिएंटेड है और जो का कहना है कि शायद इसको हेड इंजरी हो, क्योंकि डॉक्टर अंकित तो आज छुट्टी पे हैं। ए चैतन्य, चैतन्य क्या कर रहा है? चैतन्य इसका इनकमिंग शूट कर रहा है। तो जो भी एनिमल आता है, जब वो अंदर आता है, जब वो रिलीज होता है, जो उसका सारा ट्रीटमेंट है वो हम सब शूट करते हैं। ओके, मैं आपको बाकी जो हमारे इस समय रेजिडेंट एनिमल्स हैं उन सबका अपडेट दे दूं। ये जो सबसे पहले इस कैनल में बैठा है, इसका नाम गुब्बारा है। ये अपनी स्किन कंडीशन के लिए आया है, इसको मेंज है। तो अभी ये देखिए शट डाउन है। जैसे जैसे इसकी स्किन ठीक होती जाएगी, आप देखेंगे अगले अगले अपडेट्स में कि ये पहले से इसकी स्किन के साथ साथ जो इसकी पर्सनालिटी है वो भी बदलती जाएगी। बेगम को हम पालमपुर ले गए हैं। बेगम का जो फ्रैक्चर है हील्ड है, इसकी जो मेटल सपोर्ट्स हैं वो उतर गई हैं और एक हफ्ते में इसके स्प्लिंट भी उतर जाएंगे। मतलब अगर हमारा बस चला तो, बेगम का बस चला तो स्प्लिंट पहले ही उतर जाएंगे। बाय द वे, आप लोग देखने में ज़्यादा मशगूल हो जाएं उससे पहले प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शेयर कर दें। ये जो डॉली है जो इसलिए उदास बैठी है कि इसकी जो है स्पे हो गई है। हाँ, या, या, या। इसको हमने स्टरलाइज कर दिया है और स्टरलाइज करने के बाद इसने हमें डरा ही दिया। बिल्कुल ये ठीक थी, जब इसको कैनल में मूव करा तो इसका बॉडी टेम्प ड्रॉप कर गया और ये मतलब एकदम वो मतलब ये वापस स्टोरी लिख सकती है, वो जो कहते हैं ना नियर डेथ एक्सपीरियंस वाली, कि मैं गई मुझे लाइट दिखी और सब कुछ। आ, या, या, write it in your book. ये टिमसी है, टिमसी नैन्सी में मैं अक्सर कंफ्यूज हो जाता हूँ। Tim, what's Timsy's update?
So Timsy got a little infection in her wound, and so that's why we separated her out here so that she could like have a clean space to sit in. She's actually, we're still looking for a home for her, so if anyone's interested in adopting a really chill senior, um, she's really sweet.
Sweet.
जो बूढ़े कुत्ते होते हैं ना, वो बड़े लो मेंटेनेंस होते हैं, उन्हें कुछ नहीं, उन्हें एक कोने में अपना सोने की जगह चाहिए, दिन में दो बारी खाना दे दो उनको। ऐसा भी नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा उनको घुमाने ले जाना है, वो हाई एनर्जी है। तो मुझे लगता है कि जो बूढ़े डॉग्स हैं इनको अडॉप्ट करने का प्रचलन हो, प्लस ये थेरेप्यूटिक होते हैं। तो हम हमारा एक हम चाहते थे शुरू करना senior dogs for senior citizens, हम कभी कर नहीं पाए। तो अगर आप लोगों में से कोई शुरू करना चाहे तो I think it's a great idea.
Plus, we'll be giving her a bath before adoption too, <laughs> so she'll be nice and clean.
हाँ हाँ,
<laughs>
By the way monsoon से मैं आपको मिलवाता हूँ। मॉनसून आपको याद होगा, मेरे ख्याल से तीन हफ्ते पहले वाले अपडेट में आपने देखा होगा इसकी बिल्कुल स्किन खराब थी, प्लस इसका मैंने Instagram पे अपने साथ एक वीडियो भी किया था। अब जो मॉनसून है, मॉनसून के सारे बाल आ गए हैं। मॉनसून को आज कोई अडॉप्ट करने आ रहा था, पर जो ने मुझे बताया कि ऑलरेडी मॉनसून अडॉप्ट हो गया। Where?
U.S.
Okay, and are they gonna pay full expense? Okay, so कोई पूरा खर्चा देके मॉनसून महाराज को यूएस बुला रहे हैं। ओके, मैं आपको अपने काउ शेड में पहले कभी नहीं ले गया। जो will you turn the lights on for the cow shed? ये बाय the way champ है। चैंप का मैंने कहा था कि हम एम्प्यूटेशन करने का सोच रहे हैं एंड then इसको हमने प्रोस्थेटिक देना था, पर इस समय हमने इसको स्प्लिंट लगा रखे हैं और दूसरे पैर में सिर्फ सपोर्ट दे रखी है, जॉइंट सपोर्ट। हमारी कोशिश ये है कि इसका फ्रैक्चर हील हो जाए। इन लोगों में चांसेस, इन लोगों में मतलब गधे, घोड़े, खच्चरों में चांसेस काफी कम रहते हैं। जो why isn't Champ out grazing?
Uh, because he needs to be resting so that he doesn't move his fracture, um, and it's gentler on the rest of his.
तो जैसे डॉग्स का केज रेस्ट होता है ना, वैसे ही इसको काइंड ऑफ इस समय रेस्ट पे है। और ये सूखी घास पे इसलिए है क्योंकि हम इसकी डाइट जो है धीरे धीरे ही बदलेंगे ताकि इसको कॉलिक ना हो जाए। इसके बाद काउ शेड में चलते हैं। काउ शेड में मैंने आपको बताया था कि एक ब्लाइंड गाय आई है। ए दिनेश, इसका नाम गांधारी रखा है हमने, आप लोगों ने रखा है एक्चुअली, हमने नाम बस सेलेक्ट किया है। तो गांधारी का इस समय जो ट्रीटमेंट है ना, वो एट्रोपिन डल रही है इसकी आंख में, आई ड्रॉप। वो एट्रोपिन इसलिए तो इसीलिए ये इस समय अंदर है, बाहर नहीं है, because atropine से आईज की सेंसिटिविटी बढ़ जाती है और ये रोशनी में नहीं हो सकती। बाय the way आप हमारा काउ शेड देखेंगे तो ये इसको तो हम खुरली कहते हैं जिसमें खाना मिलता है। और ये जो मैट्स हैं ये रबर मैट्स हैं ताकि उनको जो सीमेंट पे ना बैठना पड़े। तब भी ये जो मैट्स हैं इतने कुशन्ड नहीं है जितना हम प्रेफर करेंगे। और ये पंखा वहां पे इसलिए लगा है कि भाई अदरवाइज क्या है कि जो गाय की अंदर मीथेन बहुत ज्यादा हो जाती है।
ओके, मैं आपको ऑफ कोर्स ये बेटी जी है, बेटी जी को कोई बीमारी नहीं है, ये खुद एक बहुत बड़ी बीमारी है। टोफू अगेन हमारी चेप परमानेंट रेजिडेंट है, मी भी, मी भी, मी मी भी <laughs> हमारी परमानेंट रेजिडेंट है। ओके, पहलवान का वूंड बहुत बेहतर दिख रहा है। पहलवान भैया मुझे कुछ मत कहना। देखिए लास्ट टाइम जब मैंने आपको दिखाया था तो वूंड काफी ज्यादा गीला था और काफी इसमें पस सी थी और फ्लूइड था। इस समय ये काफी सूख चुका है और अब ये हीलिंग के रास्ते पे है। अब मॉनसून्स भी खत्म हो गए हैं तो जो हमारा मॉर्टेलिटी रेट है वो डाउन हो जाएगा। ओके, ये रही मोरिंगा। मोरिंगा का स्टेटस अपडेट कोई नहीं है हमारे पास जब तक इसका ये जो पीछे वाली टांग का वूंड है ये हील नहीं होता। हे मोरिंगा, ये जो है ये जब तक हील नहीं होगा, इन्फेक्ट सॉरी जब तक ये इन्फेक्शन खत्म नहीं होगा तब तक इसके यहाँ पे हम स्प्लिंटिंग नहीं कर सकते और तब तक इसकी हड्डी जुड़ेगी नहीं। डार्क चॉकलेट को तो आप सब जानते ही हैं, अब तो खैर क्लीन मिल्क मूवमेंट की वजह से जो नहीं भी जानता था डार्क चॉकलेट वाला एपिसोड अब जान गया होगा। डार्क चॉकलेट से मुझे ये ध्यान आया कि सीता जो एक और छोटा बच्चा था हमारे पास वो नहीं बची। आपको याद होगा जब सीता आई थी मैंने आपको बताया था कि कोई जलील व्यक्ति उसकी माँ को तो ले गया, उसको वहीं सड़क पे छोड़ गया। तो जो भी बच्चे बिना माँ के आते हैं उनका मॉर्टेलिटी रेट काफी हाई होता है। तो हमारे यहाँ जो भी बछड़े बचे हुए हैं जैसे टोफू है, डार्क चॉकलेट है, नैनो है, वूली है, वो सब वही हैं जो अपनी माँ का जिन्होंने पूरा दूध पिया है। अब डेयरी इंडस्ट्री वाले यही करते हैं, बच्चों को माँ से जल्दी दूर कर देते हैं जिन बच्चों को मारना चाहते हैं, और वो बच्चे नेचुरली मर जाते हैं। तो बड़े मिथ फैला रखे हैं लोगों ने, और डेयरी इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा ये नेगेटिव चीज़ें हैं जो इन लोगों ने छुपा रखी हैं, जिसे हम कोशिश करेंगे कि हम एक्सपोज करते रहें, पर मुझे नहीं पता हम कब तक करते रहेंगे, कब हमें शट डाउन कर दिया जाएगा। तो ये सवाल आप लोग भी उठाइए। ये सिर्फ बात गाय पे एप्लीकेबल नहीं होती, जैसे लोग कुत्तों के जो बच्चे होते हैं खरीद लाते हैं और वो छोटे छोटे खरीद लाते हैं, फिर उनको लाइफ लॉन्ग प्रॉब्लम्स रहती है। अब हमारे यहाँ चार बच्चे आए थे, ईनी मीनी माइनी मो, उसमें से भी सिर्फ जो मीनी है वो बची है, वो अडॉप्ट हो गई है। खैर Meeni has been adopted, right?
Uh, yeah, it's pending for her.
Meeni की अडॉप्शन सॉरी पक्का नहीं है, पर सिर्फ मीनी बची है, क्योंकि जब ये जब आए थे ये सात दिन के थे, इनकी आंखें भी शायद पूरी तरह खुली नहीं थी। तो वही है ना, क्योंकि वो जो माँ के दूध से जो इन्हें इम्यूनिटी मिलती है, माँ के दूध से जो स्ट्रेंथ मिलती है, वो अब और तरह से जितनी मर्जी कोशिश कर लीजिए, it's just not the same.
Same.
दूसरी बात यह है कि आपको अगेन डेयरी की मैं बात करूं तो डेयरी में अगर आप देखेंगे तो जो बछड़ों की मॉर्टेलिटी है मेल की वो ज्यादा है, फीमेल की कम है। अब ये क्यों है? क्योंकि फीमेल का यूज है।
है ना? तो ये सब सब कुछ मैनिपुलेटेड है। एनीवे anyway, मैं आपको सॉरी जो can we मैं आपको दीपक से मिलवाता हूँ। दीपक का नाम भी आप लोगों ने ही रखा है। पिछली बार मैंने आपको बताया था, इससे मिलवाया था, तो इसके फुट में इंजरी है। इसका कोई नया अपडेट नहीं है सिवाय इसके कि इसका नाम अभी हमने दीपक रखा है। एंड then uh, मैं आपको पर्वत से भी मिलवाना चाहूँगा। पर्वत ने सॉरी
Do you want to come from this side?
या let's go this side.
Let's go.
मैं आपको पर्वत से भी मिलवाना चाहूँगा। पर्वत जो है उसने चलना शुरू कर दिया है। जब वो आया, उसको लाया गया था, बड़ी दूर से लाए थे, जो लाए थे मेरे ख्याल से उन्होंने तीन हज़ार रुपये काफ़ी हद तक अपनी जेब से डाले थे, थोड़े पैसे इकट्ठे करे थे और फिर वो उसको यहाँ लेके आए थे। और हमने यही कहा था कि इसके चांसेस बहुत बहुत कम है, इसकी स्पाइनल इंजरी पे डिपेंड करता है। पर वो पालमपुर गया, उसका चेकअप हुआ और अब वो चलना उसने शुरू कर दिया। हमने ये अपडेट अपने टेलीग्राम पे भी डाला है। जब तक जो पर्वत का कैनल खोलती है, पर्वत थोड़ा एग्रेसिव है। ये देवदास जी हैं, देवदास का पालमपुर में चेकअप हुआ है, इसका भी फ्रैक्चर हील हो गया है। ये अरे एक हफ्ते बाद इसका जो ये सपोर्ट है ये निकल जाएगी, ऑलमोस्ट हील हो गया है। ओके, पर्वत से पहले मैं एक बार आपको पिंकी से मिलवा दूं। Hey Pinky is already looking better.
Yeah, he looks good.
अरे वाह, ये तो तीन दिन में इसकी कायाकल्प हो गया। पिंकी से मैंने आपको मिलवाया था, इसका नाम पिंकी इसलिए था कि इसकी सारी स्किन नजर आ रही थी पिंक पिंक, अब तो सिर्फ बूथ ही पिंक है इसकी, बाकी तो ये ठीक ही दिख रहा है। ऐसा तो नहीं है दूसरी साइड से पिंक है ये ज़्यादा, या <laughs> यहाँ से भी देखिए, हाँ, इसलिए इसका नाम पिंकी है, क्योंकि मैंने आपको हमेशा ये काउशेड वाले एरिया से दिखाया है ना, तो इसकी एक ही साइड दिखती है, dark side of the moon types. Okay, पर्वत से मिले। पर्वत, या he is not gonna come out.
Middle. No.
Okay Parvat, हे पर्वत, पर्वत, ओके पर्वत देख तो मुझे ऐसे रहा है जैसे सनी देओल विलन को देखता है, बट ठीक है, आपको बस मेरी बात का विश्वास करना होगा कि इसने चलना शुरू कर दिया है।
You make me nervous.
या लाइक I said, आप हमारे को टेलीग्राम पे, आप peepal farm की, बाप रे, आप टेलीग्राम पे peepal farm की सर्च कर सकते हैं। Okay Parvat, okay by the way हमने नोट्स प्रिपेयर किए हुए हैं, मैं देख लेता हूँ। ओ हाँ, आपको, हाँ मैं आपको लोलो से मिलवाता हूँ। अगर आपको याद होगा तो अलिफ, लैला और मटको हमारे यहाँ तीन कोई चिकन छोड़ गया था जो उन्होंने रेस्क्यू किए थे दुकान से, उन्होंने बेसिकली खरीदे थे, उनको देखा नहीं गया था। और मैंने आपको बताया था ब्रॉयलर जो चिकन होते हैं इनको इसी तरह पैदा किया जाता है, बड़ा किया जाता है, इनकी लाइफ ज़्यादा नहीं होती। कोशिश यही होती है कि उनको खिला पिला के छः महीने में काट के बेच दें।
ओ, ये जो टैंक है ये कल हमें शाहपुर से संजय राणा जी ने डोनेट किया है, ये टैंक भी और कुछ सीमेंट की बोरियां भी, क्योंकि पीछे इस समय हमारे कुछ स्टाफ क्वार्टर बन रहे हैं। आ, ऑफ कोर्स सीमेंट बोरियां रखने का मेडिटेशन एरिया से बेहतर जगह कौन सी है। इसीलिए मैं मेडिटेट कर नहीं पाता, क्योंकि कभी यहाँ पे गत्ता रख देंगे, कभी सीमेंट की बोरियां। खैर कोई बात नहीं। <laughs> एनीवे, तो अब अलिफ, लैला और मटकों में से सिर्फ मटको बचा था। अलिफ की भी डेथ हो गई थी, अलिफ मेल था और मटको को बहुत ज़्यादा इस बारे में कोई दुख हुआ नहीं था। पर जब लैला की डेथ हुई तो ये बहुत रोया। अनफॉर्चुनेटली हम वीडियो नहीं ले पाए थे इसका। अब हम सोच रहे थे कि इसको कोई, हम इसको कंपनी ला दें, खरीदें, तो एक तो थोड़ा मन में वो था कि यार अब हम खरीदेंगे। फिर उसके बाद ये था कि जब हम खरीदें हमें नहीं पता कि मेल होगा या फीमेल होगी। और ये मेल ये, ये यार ये धमकाता बड़ा है यार। ओके, पर फिर मैक्लोडगंज से कोई आए, उन्हें ये सड़क पे मिली लोलो। तो होगा क्या कि कोई जैसे मुर्गे वो ले जाते हैं काटने के लिए यहाँ से वहाँ, तो ये पीछे छूट गई होगी, गिर गई होगी, कूद गई होगी थोड़ी। ये हम्म डाउट है इसको मेरे पे। पर इन दोनों की आपस में लड़ाई नहीं हो रही, थोड़ी इनकी बातचीत भी एक्चुअली शुरू हो गई है और उसका डेफिनेटली मूड पहले से बेहतर है। खैर, तो अब मैंने आपको इनसे भी मिलवा दिया। अब जहाँ तक मुझे पता है रिंकी का आज फ़ोटो शूट होना था, तो योगा एरिया में चल के देखते हैं। ये जो सारे हमारे एरियाज हैं ना, ये सारे मल्टीपर्पज़ हैं। तो योगा एरिया जो है उसमें हम बैडमिंटन भी खेल लेते हैं, उसमें इवेंट्स भी हो जाते हैं, और इस समय मेरे ख्याल से वहाँ पे फ़ोटो शूट भी चल रहा है। एक्चुअली हो गया फ़ोटो शूट ख़त्म, ये लोग वापस आ रहे हैं। Hey, are you guys done with the photo shoot? Okay, ये शाइनी है, शाइनी ने क्लीन मिल्क वीडियो बनाया है, इसलिए I like her. ये रिंकी है, रिंकी तो I like anyway. Hey Rinki. हम्म। आ, ये चैतन्य है, चैतन्य ने क्लीन मिल्क वीडियो नहीं बनाया है। ओके, तो हम योगा एरिया जा रहे थे, लेकिन अब तो कोई जाने का पॉइंट नहीं है। मैं आपको चलिए ये दिखाता हूँ, कल हमने थाई बनाया था फार्म पे, काइंड ऑफ एक जस्ट एक लो इम्पैक्ट पार्टी टाइप, और काफ़ी सारी चीज़ें फार्म की डली थी। तो फार्म में इस समय हमारे लगे हैं देखिए बैंगन। तो बैंगन थाई एक प्लांट तो नहीं था, पर हमने देसी बैंगन को ही काट के डाल दिया था। और ये आपको दिख रही है बेबी कॉर्न लगा है, बेसिकली मक्की है। जब ये दो दिन घा, इसका जो ऊपर बाल निकल आते हैं और बाल निकले हुए दो दिन होते हैं, तो आप इसको काट के मतलब इसको तब उखाड़ के आप एज बेबी कॉर्न यूज़ कर सकते हैं। हमारी अदरक अब की बार ठीक नहीं लगी। अदरक का मैंने एक एक्सपेरिमेंट सा किया था और वो एक्सपेरिमेंट अटरली फेल हो गया।
ये लगा बेजिल, तो बेजिल, लेमन ग्रास और जो नींबू के पेड़ के पत्ते हैं उससे जो थाई ग्रीन करी की है पेस्ट वो बनती है। बाकी हमारे यहाँ मिर्चें भी बड़ी लगी हैं, ये सारी हल्दी लगी है। अगर आप लोगों के पास ज़मीन वेस्ट पड़ी है आप उसमें हल्दी लगाइए, that is a great way to utilize your land. Oh by the way, ये मोरिंगा का पेड़ है, इसमें मैं देख रहा हूँ कि एक फली जो है सूख गई है, मैं आपको दिखाता हूँ। हे जो, can you open this for me? Moringa का जो पेड़ है, इसके जो पत्ते हैं लोग सुखा सुखा के एज अ सुपर फूड बेचते हैं। मोरिंगा का पेड़ दिल्ली वाले ऑल्टीट्यूड पे काफ़ी लगता है। ओह, इसके बीज भी, इसके ये बीज बड़े ही सुंदर होते हैं। इसके बीज को आप क्रश करके अगर आप गंदे पानी में डालें तो जो, वो जो उसकी गंदगी है वो ये सोख लेता है और ये सेटल हो जाता है और जो आपका पानी है वो फिल्टर हो जाता है। कभी आपको इमरजेंसी सिचुएशन में ज़रूरत पड़े तो आप फार्म पे आएंगे तो I will be happy to share these seeds with you. और आप मोरिंगा के पेड़ ज़रूर लगाइए। हमारा जो ऑल्टीट्यूड है, हम 770 मीटर पे हैं, इसके ऊपर मोरिंगा का पेड़ नहीं लगेगा, इसके नीचे लगेगा। तो दिल्ली में तो जी सद के आप लगा सकते हैं। इसके बाद मैं आपको प्रोडक्ट टीम में जो नए, अ, लोग आए हैं उनसे मिलवाता हूँ। आज एक, अ, जो नए एक और लेडी ने ज्वाइन किया है। ओ बाय the way, ये लगा कद्दू। अच्छा, अगर आप लोग हमें यूट्यूब पे अभी फॉलो नहीं कर रहे ना तो आप प्लीज़ करिए youtube dot com slash peepal farm. अगर आपको हमें कहीं भी ढूंढना है, चाहे वो टेलीग्राम है चाहे वो Instagram है, तो हम सब उसी नाम से हैं, peepal farm. ओ, ये लगी वो बैर मिर्ची, आ, जिसे हम चेरी बॉम्ब पेपर कहते हैं। तो कल इसका प्लस जो हम पहाड़ी नमक, हम तो यहाँ सेंधा नमक खाते हैं, पहाड़ी नमक, इसका, आ, सेंधा नमक और हमारा फार्म का ही लहसुन जो है, लहसुन हमारा छः महीने अपना आराम से चलता है, वो लहसुन है फार्म का ही, और अलसी का तेल जो हमने खुद ही निकलवाया हुआ है, उससे हमने हॉट सॉस बनाई। ओ, ये लगी कॉटन। कॉटन हमने शौकिया उगाई है, not commercially. मुझे नहीं पता आप लोगों ने पहले देखा है कि कॉटन कैसी दिखती है। तो ये कॉटन है। तो ये जो सुच्ची कॉटन है, इससे जोत जो है, आ, बनती है और इसी के अंदर इसके बीज भी होते हैं। Hey Jo, can you separate the seed again for me? Thank you. Okay. Hey Shivani, तुम लाइफस्टाइल अपडेट पे हो। तुमको आज एक नए उन्होंने ज्वाइन किया ना, somebody new has joined you now.
Yeah, she'll be working from
अच्छा, वो घर से। ओके, तो अब शिवानी ने क्या किया है कि जो लोग हैं जिनके पास घर में बच्चे हैं वो अपना घर से काम कर सकते हैं, तो एम्ब्रॉयडरी वाला जो काम है वो, वो लोग घर पे ले जाते हैं। कई लोग ऑफ कोर्स यहाँ पे कर रहे हैं। ये जो हमारा कॉमन रूम था, अब ये प्रोडक्ट्स ऑफिस की तैयारी में चेंज कर दिया जा रहा है। हे रवीना, प्रिटेंडिंग टू वर्क। ये रहा कॉटन का बीज।
एंड uh, इसके बाद जस्ट एक एक सेकेंड हम चेक कर लेते हैं हमारा कोई अपडेट मिस तो नहीं हो गया जो मैंने आपको नहीं बताया। ओ ईएन से आप लास्ट बार ही मिल लीजिए। Ian is leaving on tenth eighth को हम ईएन के जाने की खुशी में that doesn't sound right Ian की फेयरवेल पार्टी जो है वो हम एट्थ को करेंगे नीचे खड़ पे पिकनिक जाके जहाँ पे हम स्विमिंग भी कर सकते हैं। Hey Tushar. I didn't miss an update, did I?
Nothing new outside, just that they're happy that the rain has stopped.
Oh yeah. <laughs> Okay, thank you. तो अगर आप यहाँ तक मुझे झेल चुके हैं तो मेरी तीन रिक्वेस्ट हैं आपसे, ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा। सेकंड, आप यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब करिएगा। एंड थर्ड, अगर आपने क्लीन मिल्क वीडियो नहीं बनाया अभी तो आप हैश टैग क्लीन मिल्क की सर्च करिए और क्लीन मिल्क वीडियो प्लीज़ बनाइएगा। Thank you so much.